लोजपा रामविलास क्या होता है? वो तो भाजपा के नेता हैं। चिराग भाजपाई भी छोड़िए, वो तो संघ के हैं, वो इनबिल्ट।
के संघ के?
चिराग पासवान चिराग पासवान संघ के हैं, हमको कहने की जरूरत नहीं।
कौन संघ?
आरएसएस, राष्ट्रीय स्वयंसेवक संघ, जब यहाँ से धागा शुरू होता है और कहाँ तक वो धागा बंधा हुआ है उनके शरीर में, ये चिराग को ही नहीं पूरे देश को पता है। वो आदमी संघी है। चिराग का तो मक्का मदीना सब जो है भाजपा है, वहीं हज करेंगे, वहीं का जो है प्रोडक्ट है, संघी है, कहाँ जाएंगे? तो उनका हज जो है मक्का मदीना जो उनका बीजेपी और संघ कार्यालय है वहीं जाएंगे चिराग। भाजपा के लोग सवर्ण आरक्षण का समर्थन कर रहे हैं, चिराग पासवान सवर्ण आरक्षण का समर्थन कर रहे हैं।
लालू जी लाठी तेल पिलाए थे, लाठी मजबूत किए थे और नीतीश जी चलवा दिए।
पीछे लाठी पड़ी है तो ठीक जगह है वैसे वो, लेकिन लाठी नहीं मारना चाहिए, पीटना नहीं चाहिए, इतना कम से कम इतना बेदर्दी से तो नहीं ही मारना चाहिए था। हल्का फुल्का ठीक था, लेकिन कुछ ज़्यादा ही हो गया है। ब्रह्मेश्वर मुखिया का मामला आप देख लीजिए, नीतीश कुमार मुख्यमंत्री थे ना, जब पूरे राज्य में Patna में जो है इन लोगों ने सड़क पे कोहराम मचाया था, भूमिहारों ने, और गुंडागर्दी की थी, इनकी सरकार थी। अमीर दास आयोग भंग किए। क्या हुआ पूरे देश में जितने भी Dalit उत्पीड़न के मामले, उस मामले में क्या हुआ? अभी जो आनंद मोहन का मामला है क्या है? तो बीजेपी के साथ
तो फिर विकल्प क्या है? भा, भाजपा वही मनुवादी है, नीतीश कुमार भी मनुवादी। चिराग पासवान लगातार कह रहे थे कि अभी मैं किसी भी तरफ नहीं हूँ, ना महागठबंधन की तरफ हूँ, ना एनडीए की तरफ हूँ, मतलब भाजपा की तरफ। और कह रहे थे कि चुनाव नज़दीक आएगा तब मैं निर्णय लूँगा कि मुझे किधर जाना है, अभी मैं कहीं नहीं हूँ। लेकिन जेपी नड्डा जो हैं बीजेपी के राष्ट्रीय अध्यक्ष, वो चिट्ठी जारी करते हैं और अठारह तारीख को मोदी जी के साथ मीटिंग में चिराग पासवान को बुलाते हैं। उसमें चिट्ठी में लिखा हुआ है कि आप एनडीए के हिस्सा हैं, तो मतलब चिराग पासवान एनडीए के साथ थे, हैं और आने वाला चुनाव में रहेंगे। लेकिन वो लगातार इस बात को बोले जा रहे थे कि मैं कहीं नहीं हूँ। ओम सुधा परिसंघ के राष्ट्रीय महासचिव हैं ओम सुधा जी। तो चिराग जी अंततः चले गए, चले क्या गए, भाजपा में थे।
नहीं, नहीं चले कब गए? तो लोजपा का खामखा चिराग नाम ढो रहे हैं, वो तो भाजपाई हैं। और भाजपाई भा, चिराग भाजपाई भी छोड़िए, वो तो संघ के हैं, वो इनबिल्ट।
के भाजपा ही हैं, के संघ के?
चिराग पासवान चिराग पासवान संघ के हैं, हमको कहने की जरूरत नहीं।
कौन संघ?
आरएसएस, राष्ट्रीय स्वयंसेवक संघ, जब यहाँ से धागा शुरू होता है और कहाँ तक वो धागा बंधा हुआ है उनके शरीर में, ये चिराग को ही नहीं पूरे देश को पता है। वो आदमी संघी है, वो आदमी कभी न भाजपा के खिलाफ गया न भाजपा से अलग हुआ, वो हमेशा से संघ और भाजपा का नेता है। उसकी पूरी राजनीति संघ और भाजपा वाली राजनीति है, वो कभी बाहर थे ही नहीं, तो बाहर आना जाना क्या होता है? वो संघ के हैं, भाजपा के हैं, बस चिराग को सिर्फ इतना कर देने की जरूरत, वही मैं कह रहा हूं, चिराग को बस इतना कर देने की जरूरत है।
उनकी अपनी एक पार्टी लोजपा रामविलास।
यह जो रामविलास जी का नाम लेकर वो ढो रहे हैं उसको छोड़ दें, सीधे भाजपा नेता के रूप में लोजपा रामविलास क्या होता है? वो तो भाजपा के नेता हैं। ये फॉर्मेलिटी किस लिए? राजनीति में अब इतना छुपने और छुपाने का क्या कहीं कोई स्कोप है क्या?
उनकी एक पार्टी है लोक लोक जनशक्ति पार्टी रामविलास, जिसके वे राष्ट्रीय अध्यक्ष हैं।
अब वो बोले कुछ भी, लेकिन दुनिया जानती है को भाजपा के नेता हैं। और मुझे मुझे तो अभी आपसे पता चला कि ये सब पार्टी है, तो रामविलास जी की पार्टी जानते थे। मैं तो जानता हूं कि ये भाजपा के नेता हैं, अभी आपसे पता चला। और मुझे पता था कि वो चले गए, उनके भाई लेकर चले गए लोजपा, ये तो बीजेपी में है, बीजेपी के नेता अभी पता चला। और इनका जो पूरा क्रियाकलाप है, जैसे कि सवर्ण आरक्षण को समर्थन करना, इनका क्रियाकलाप भाजपा नेता, भाजपा के लोग सवर्ण आरक्षण का समर्थन कर रहे हैं, चिराग पासवान सवर्ण आरक्षण का समर्थन कर रहे हैं। जब पूरे देश में 2 अप्रैल 2018 का मूवमेंट हो रहा था, उस समय चिराग पासवान इस मूवमेंट के खिलाफ थे। इनका तमाम क्रियाकलाप जो है वो जो भाजपा का अप्रोच है, उसी अप्रोच पे चिराग चल रहे हैं, तो भाजपा नेता है।
अभी भाजपा पर जो ला, ला अभी बीजेपी वालों पर जो लाठी चार्ज हो उस पर भी समर्थन करे बीजेपी का ही।
हाँ नहीं दे, वो तो करेंगे ही, तो भाजपा के नेता हैं, कहाँ जाएंगे, वो हमेशा बीजेपी के साथ।
कितना सही मानते हैं लाठी चार्ज जो भाजपा वालों पर,
नहीं तो मुझे लगता है, देखिए ये अलग बात है कि बीजेपी के नेता इसी लायक हैं, जो हुआ है उनके साथ, ये वो उस लायक हैं कि उनके साथ वो होना चाहिए।
किस लायक हैं?
ये अलग बात है कि हम लोग लाठी संस्कृति के समर्थक नहीं हैं, उसके बावजूद कि वो इसी लायक हैं, बावजूद इसके हमारा मानना है कि लाठी डंडे से लोकतंत्र नहीं चल सकता है।
तो लालू जी लालू जी लाठी तेल पिलाए थे, लाठी मजबूत किए थे और नीतीश जी चलवा दिए।
अब देखिए क्या है कि लोकतंत्र में यह तो देखना पड़ता है। अभी पिछले दिनों जब प्रोटेस्ट हो रहा था तो विधायकों को जो है जबरन घसीटा गया था, एक महिला की जो है साड़ी खींची गई थी।
हाँ
उस समय के जो भाजपा के नेता हैं उनके टीवी चैनलों पर चल रहे बयान को अब लगा देना चाहिए, आज की पिटाई के वीडियो के साथ उनके बयान का ऑडियो लगा देना चाहिए, तब पता चलेगा कि लाठी संस्कृति क्या है।
पूरे
लाठी संस्कृति ये जो हुआ है, मुझे तो एक दृष्टि से यह ठीक भी कभी-कभी इसलिए लगता है, ये शुरू से ही जनता पर लाठियां बरसाते रहे हैं। ये भारतीय जनता पार्टी, ये लाठी सिस्टम भारतीय जनता पार्टी का अपना कॉपीराइट सिस्टम है। ये हमेशा इन लोगों ने दूसरे विपक्षी दलों पर लाठियां बरसाई है। अब जब इनके ऊपर पड़ी है तो इनको पता चलेगा कि लाठी का दर्द क्या होता है। वैसे भी अधिकांश जगह से जो सूचना आ रही है और नेताओं का जो इंटरव्यू देखा जा रहा है उसमें बताया जा रहा है कि पीछे लाठी पड़ी है, तो ठीक जगह है वैसे वो, लेकिन लाठी नहीं मारना चाहिए, पीटना नहीं चाहिए, इतना कम से कम इतना बेदर्दी से तो नहीं ही मारना चाहिए था। हल्का फुल्का ठीक था, लेकिन कुछ ज़्यादा ही हो गया है।
तो इसमें देखिए आप
और वो भी पीछे लाठी चला के पीछे मार रहे हैं, ठीक बात जी।
आप परिसंघ के नेता हैं और Dalit समाज से आते हैं। संजय पासवान जो कि अटल बिहारी वाजपेयी के समय मंत्री थे केंद्र में और अभी एमएलसी हैं बीजेपी के, उनके साथ भी धक्का मुक्की हुई, मतलब कि बड़े बड़े नेताओं को नहीं छोड़ा गया।
नहीं नहीं, बड़े नेता हैं तो बीजेपी के, हम तो नेताओं का मूल्यांकन इस तरह से करते हैं किस जाति के नेता है ज़्यादा जरूरी है कि किस जाति के लिए काम करते हैं, उससे मूल्यांकन करते हैं। अब जिस पार्टी के साथ है उस पार्टी में तो ये तो होगा ही, अब सत्ता गई है तो ये तो झेलना पड़ेगा, उस विचारधारा के साथ हैं। और ऐसे लोग जो आज Dalit समाज के साथ गद्दारी करके भारतीय जनता पार्टी के साथ हैं, जो कि एंटी Dalit राजनीतिक पार्टी है, उसके साथ हैं, तो ये तो अभी कम हो रहा है। आने वाले समय में बड़ा विद्रोह हो सकता है अगर चेते नहीं ये लोग, अगर चेते नहीं, जो दलितों की पिछड़ों की हकमारी है उसको बंद नहीं किया और बुरी से बुरी स्थिति में पहुंचा दिया, उत्पीड़न की घटनाएं लगातार।
आप राजद ज्वाइन किए हैं कि जेडीयू?
नहीं, राजद जेडीयू क्या ज्वाइन कर, नहीं मेरा किसी राजनीति, हम तो सीधा सा बात है वेद, मेरी यही पहचान है कि हम बाबा साहब डॉक्टर अंबेडकर की परंपरा के लोग हैं। मैं
मोदी जी से आपका क्यों विरोध है इतना?
मेरा मोदी जी से कोई विरोध नहीं है, मेरा हर उस व्यक्ति से विरोध है जो हमारे आरक्षण के खिलाफ है। मेरा हर उस व्यक्ति से विरोध है जो निजीकरण करके देश की संपत्ति को औने पौने बेच रहा है। मेरा हर उस व्यक्ति से विरोध है जो अंबेडकरवाद के खिलाफ है। मेरा हर उस व्यक्ति से विरोध है जो लोकतंत्र और संविधान का हत्यारा है। अगर ये लोकतंत्र और संविधान के हत्यारे हैं, अगर ये आरक्षण का खात्मा कर रहे हैं, अगर ये निजीकरण करके देश को बेच रहे हैं, तो हम इनके खिलाफ हैं।
अच्छा, एक सवाल यहीं पे बनता है, एक सवाल, कानून में बदलाव करके Dalit आईएएस के हत्यारे को छोड़ाना ये संवैधानिक है?
गलत है?
तो ये तो नीतीश कुमार करें।
नहीं नहीं, तो नीतीश कुमार कर, नीतीश कुमार कर दिए तो सही है। अमीर दास आयोग जो है किसने डिसॉल्व किया?
नीतीश कुमार,
तो फिर तो Bihar में क्या दल, बिल्कुल जो पूरी, जो पूरी राजनीति उनकी रही है, खासतौर खास तौर पे जब तक वो भारतीय जनता पार्टी के साथ रहे, पूरे राज्य में Dalit उत्पीड़न की घटनाएं बढ़ी, बिना शंका के कह सकता हूं।
तो नीतीश कुमार भी मनुवादी हैं। तो आप एक चीज बताइए,
ब्रह्मेश्वर मुखिया का मामला आप देख लीजिए, नीतीश कुमार मुख्यमंत्री थे ना, जब पूरे राज्य में Patna में जो है इन लोगों ने सड़क पे कोहराम मचाया था, भूमिहारों ने, और गुंडागर्दी की थी, इनकी सरकार थी। अमीर दास आयोग भंग किए। क्या हुआ पूरे देश में जितने भी Dalit उत्पीड़न के मामले, उस मामले में क्या हुआ? अभी जो आनंद मोहन का मामला है क्या है? तो बीजेपी के साथ
तो फिर विकल्प क्या है? भा-, भाजपा वही मनुवादी है, नीतीश कुमार भी मनुवादी।
देखिए क्या है कि ऐसा नहीं है कि कभी विकल्पहीनता होती है, विकल्प जनता खुद तलाशती है।
और कुछ कहना चिराग जी को?
नहीं, चिराग जी तो समाज के द्रोही हैं। चिराग जी का क्या है, चिराग का तो मक्का मदीना सब जो है भाजपा है, वहीं हज करेंगे, वहीं का जो है प्रोडक्ट है, संघी है, कहाँ जाएंगे? तो उनका हज जो है मक्का मदीना जो उनका बीजेपी और संघ कार्यालय है, वहीं जाएंगे चिराग।
चलिए, तो Om Sudha परिसंघ के राष्ट्रीय महासचिव है, इनका कहना है चिराग पासवान का भाजपा में है अभी भी, लोजपा में नहीं है, उनकी कोई पार्टी है नहीं, इनका ऐसा मानना है। जबकि लोजपा के राष्ट्रीय अध्यक्ष हैं लोजपा रामविलास के। इनका कहना है कि चिराग पासवान हज करने बीजेपी और संघ कार्यालय में ही जाएंगे, वहीं उनका हज होगा। आपका क्या कहना, प्रतिक्रिया दीजिए कमेंट बॉक्स में। फेसबुक वीडियो देख रहे हैं, पेज को लाइक फॉलो नहीं किया कर लीजिए, यूट्यूब पे वीडियो देख रहे हैं सब्सक्राइबर नहीं घंटी बजा कीजिए। जय भीम, जय भारत।